शिक्षा ही भविष्य है। विश्वविख्यात वैज्ञानिक डॉक्टर पद्म विभूषण रघुनाथ माशेलकर ने कहा है कि शिक्षा प्रदान करके उन्होंने विद्यार्थियों को बनाया है, उन्होंने देश का भविष्य बनाया। केंद्रीय परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने विश्वविद्यालय से ऐसा शोध करने का आग्रह किया जो दुनिया में उपलब्ध नहीं है। राष्ट्र संत तुकड़ोजी महाराज nagpur विश्वविद्यालय की 101वीं वर्षगांठ एवं शताब्दी महोत्सव का समापन समारोह सिविल लाइन स्थित डॉक्टर वसंतराव देशपांडे मेमोरियल हॉल में आयोजित किया गया था।
इस बार वे मार्गदर्शन कर रहे थे। अतिथियों द्वारा राष्ट्र संत तुकड़ोजी महाराज जीवन साधना पुरस्कार, आदर्श शिक्षा संस्थान पुरस्कार, आदर्श अधिकारी पुरस्कार, आदर्श कर्मचारी पुरस्कार, प्राचार्य बलराज अहेर स्मृति स्वर्ण पदक, उत्कृष्ट विद्यार्थी पुरस्कार आदि वितरित किए गए। इस अवसर पर विश्व ख्याति प्राप्त वैज्ञानिक डॉक्टर पद्म विभूषण मुख्य अतिथि थे। रघुनाथ माशेलकर विशिष्ट अतिथि, माननीय केंद्रीय मंत्री परिवहन एवं राजमार्ग विभाग भारत सरकार नितिन गडकरी, कुलपति डॉक्टर प्रशांत बोकारे, कुलपति doctor Sanjay Dute, registrar doctor Raju Hivse उपस्थित थे। यह एक अद्भुत विश्वविद्यालय है जो 100 वर्ष पूरे कर रहा है और विश्वविद्यालय ने वैज्ञानिक, राजनेता, कलाकार, न्यायाधीश, लेखक, सामाजिक कार्यकर्ता, प्रशासक जैसे उत्कृष्ट नेता दिए हैं जिन्होंने भारत का नेतृत्व किया। माशेलकर ने आगे कहा कि विश्वविद्यालय का गौरवशाली अतीत रहा है, लेकिन भविष्य का क्या? इस प्रकार बोलते हुए उन्होंने कहा कि भारत का भविष्य शिक्षा होना चाहिए। अपने भाषण में उन्होंने विकसित भारत कैसा हो इसके साथ सिद्धांत बताए। विकसित भारत को सतत विकास, सुसंस्कृत, सुशिक्षित, सुशासित, स्वावलंबी, सुरक्षित और स्वावलंबी होना चाहिए, ऐसा माशेलकर ने कहा। राष्ट्र संत तुकड़ोजी महाराज के संदेश को समझते हुए महाराज एक सर्वसमावेशी प्रबुद्ध समाज, समाज के सभी तत्वों का उद्धार और एक वर्गहीन समाज चाहते थे, इसलिए उन्होंने सांप्रदायिक प्रार्थना शुरू की। गांव के विकास के लिए ग्राम संवर्धन का संदेश दिया गया। राष्ट्र संत तुकड़ोजी महाराज ने प्रस्ताव दिया है कि संपूर्ण भारत कैसा होना चाहिए। राष्ट्र संत तुकड़ोजी महाराज द्वारा चित्रित चित्र को आगे बढ़ाया जाए तो भारत का विकास होगा, ऐसा डॉक्टर माशेलकर ने कहा। हम ऐसी शिक्षा चाहते हैं जो ज्ञान, कौशल, सोच, व्यक्तित्व, समानता, नेतृत्व विकास, मूल्य विकास पैदा करे। कुल मिलाकर राष्ट्र संत तुकड़ोजी महाराज के विचार के अनुरूप आज हमें ऐसी शिक्षा की आवश्यकता है जो मनुष्य को अच्छा मनुष्य बनाए। हमें ज्ञानेश्वर की प्रेरणा की आवश्यकता है और अब हमें विज्ञानेश्वर की ओर रुख करना चाहिए। उनका मानना था कि यदि सरस्वती और लक्ष्मी एक साथ आ जाए तो ज्ञान से धन का सृजन होगा। पिछले 5 साल में 21,000 नए स्टार्टअप शुरू किए गए। हमें शिक्षा के एक आयाम की आवश्यकता है, जैसे शिक्षा के माध्यम से ज्ञान, ज्ञान के माध्यम से अनुसंधान और अनुसंधान के माध्यम से नवाचार और नवाचार के माध्यम से उद्यमिता। उन्होंने कहा कि ज्ञान तभी धन में तब्दील होगा। कौशल शिक्षकों को पता होना चाहिए कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता की मदद कैसे ली जाए और जीपीटी चैट कैसे की जाए। उन्होंने इस बात पर ध्यान देने की अपील की कि विज्ञान शक्तिशाली है। उन्होंने कहा कि शिक्षक नई दिशाएं खोजे और 2047 तक भारत का विकास करे। अपने भाषण में उन्होंने पद्म विभूषण पुरस्कार स्वीकार करते समय अपने अनुभव का वर्णन किया।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।